केंडर सरकार की जनहितकारी योचनाओ का लाब जरूरत मंद लोगों तक पहुचाने के उदेश से विक्सित भारत संकल प्यात्रा की शुरुआत की गई है योचनाओ को जन जन तक पहुचाने की कड़ी में बागली विधान सबा शेत्र में एक शिवर का आयोजन किया गया जहां सभी सरकारी योचनाओ के बारे में लोगों को जनकारी दी गई देखिये ये खास रिपोर्ट विक्सित भारत संकल प्यात्रा की तहट बागली विधान सबा शेत्र के चापड़ा अमरपुरा और आवल्दा गाओं में एक कारक्रम आयोजित किया गया जहां लोगों को सरकार की जन कल्यानकारी योचनाओ की ज्वानकारी दी गई केंदर सरकार उन चाहे राज्य सरकार की विधिन योजनाओं का किल्यान वें और अधीक गती से हर वेक्टित तक कहुचे इसी के मात्यम से मध्य प्रदेश में विविन इस्तानों पर विक्सित भारत संकल पर यात्रा के मात्यम से विविन विभावों का आम जन्मानस तक पहुचना उन योजना हो और अधीक बजबत प्रदान करेगा बागली मंडल में नहीं पुरे देश में विक्सित भारत संकल पर यात्रा केंद्र सरकार के नेतरत में निकाली जा रही है और इस यात्रा का जो मूल उद्रेश्य है यह यात्रा सर्व व्यापी और सर्व समावेशी है केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार की कई यसी योजनाएं हैं जो नीचे तक वो योजनाएं उतरनी पाती हैं हमारे गाउं परिवेश में रहने वाले लोगों तक उन यागणाओं का उनको अज्ञानता के कारण उनको ग्यान नहीं हो पाता है इस स्विक्सित भारत संकल पर यात्रा का जो मूल उद्देश से है प्रतेक पंचायत में जाकरके वहाँ पर अपने इस्टॉल लगा करके काउंटर लगा करके और सभी जो हित्गराई किसी योजना से छूट गए हैं उनका पंची करन करना अधिकारियों के द्वारा यहाँ पर उनको जागरूता के लिए उनको सम्भोधित करके उनको सब योजनाओं की जानकारी देना और प्रतिक हिद्ग्राही तक मोधी सरकार की और हमारी प्रदेश सरकार की डॉक्टर मोहन यादवजी की सरकार की सारी योजनाए पहुच जाए welcome इसा यात्रा का मोलो से और उसी को लेकर कि गाउँ गाउँ में यात्रषा बताने की इस दौरान यात्रा में मुख्य रूप से बागली विधायक मुरली भवरा जला अध्यक्ष राजु खंडेलवाल और मंडल अध्यक्ष टिकेनर प्रताप सिंग मौचूर रहे ब्यूरो रिपोर्ट एमपी न्यूस बागली